सबी को नमश्कार मैं कवितत गुआ करनाज से स्वागत करती हूँ आपका आज की जर्नल वीडियो में आज हम जो वीडियो बना रहे हैं वो है इलेक्षन का प्रोसेस क्या है हमारे भारत में वैसे तो नाइंत के स्लेबस में टॉपिक है ये लेकिन ये वीडियो जर्नल है कोई भी बच्चा इसे देखकर भारत की चुनाव प्रक्रिया को समझ सकता है कि भारत में चुनाव कैसे करवाई जाते हैं तो सबसे पहले उसमें जो हम देखेंगे वो है निर्वाचन आयोग के बारे में जानकरी लेंगे कि भारत का जो निर्वाचन आयोग है वो सरतंतरता प्राप्थ होने के बाद 1950 ने बनाया गया जो पहला इलक्षन हुआ वो 1951 से शिरू होकर बावन तक चला लेकिन उसे हम 1952 का शुनाव के नाम से जानते हैं उसके इलावा हम जानेंगे कि निर्वाचन शेतरों को कैसे बाटा गया है कितनी सीटें किस वर्ग के लिए आरक्षित की गई है उसके इलावा जो हम जानेंगे वो वोटिंग कार्ड या जो MLA के इलक्षन में खड़े होने वाला कैंडिडेट है उनकी क्या योगता है MP के इलक्षन के लिए जो वेक्ति खड़े होते हैं उनकी क्या योगता है उसके इलावा हम जानेगे कि किसी candidate को अगर अयोग्य घोशित किया जाता है तो उसके क्या कारण है और भी बहुत सारी प्रक्रिया जैसे कि जो election में अपनाई जाती है उसके बारे में हम विस्तार से जानेगे कि जब चुनाव की घोशना की जाती है उसके बाद क्या प्रोसीजर चलता है तो चलिए शुरू करते हम अपना आज का वीडियो भारत में चुनाव प्रक्रिया चलिए आज हम election का पूरा प्रोसेस समझेंगे कि कैसे भारत में चुनाव होते हैं तो सबसे पहले हम उस संस्था के बारे में जानते हैं जो की चुनाव करवाती है चुनाव आयोग तो देखिए चुनाव आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को की गई थी जो चुनाव आयोग है वो अर्ध नियाईक संस्थान है एक स्वायत मतलब उसके उपर किसी का कोई उसके उपर कोई और संस्था काम नहीं करती अपना स्वायत संस्था है वो अर्ध नियाईक संस्थान है जिसका गठन भारत में सब्दंत्र और निश्पक्ष रूप से चुनाव करवाने के लिए किया गया है चलिए कुछ और जानते हैं चुनाव आयोग के बारे में देखे जो चुनाव आयोग है इसमें वर्तमान समय में एक मुख्य चुनाव आयोग और दो चुनाव आयोग है मतलब कुल तीन से दस्थे हैं जब ये पहले पहल 1950 में गठित हुआ था तब से 15 अक्तूबर 1989 तक केवल मुख्य निर्वाचन आयोग सहीत ये एक कल सदस्ये निकाय था 16 अक्तूबर 1989 से एक जनवरी 1990 तक ये है आर वियस शास्त्री और निर्वाचन आयोग के रूप में SS धनोवा और वियस सहगस सहित तीन सदस्यों का निकाय बन गया दिखी 89 से लेके 90 तक इसमें तीन सदस्ये थे उससे पहले क्या था एक सदस्ये वाला निकाय था लेकिन 2 जनवरी 1990 से लेकर 30 सितंबर 1993 तक ये है एक कल सदस्ये निकाय बन गया फिर 1 अक्तूबर 1993 से या 3 सदस्ये निकाय है जो की वर्तमान समय तक लागू है मतलब इसमें एक मुखे चुनाव आयुक्त और दो अन्य आयुक्त है चलिए अब हम देखते हैं कि सीटों का बटवारा कैसे किया जाता है तो देखें सीटों का जो बटवारा है वो जनसंख्या के अधार पर किया जाता है कि किस राजे में कितनी जनसंख्या है उसी के अधार पर सीटों का बटवारा के जाता है देखें जो आपको वाइट कलर में दिखेगा मैप में वो समाने श्रेणे की सीटे हैं हम लोग सबा की बात कर रहें लोग सबा में 412 सीटे पुल 543 में से जो 412 सीटे हैं वो समाने जाती की है 84 जो हैं अनुसूचित जाती की और जो 47 से अनुसूचित जन जाती के कैंडिडेट्स के लिए आरच्छित की गई है तो इस तरह से सीटों का बढ़वारा किया गया है कि देखिए जो कुल हैं कुल सीटे हैं 543 543 में से जो आपकी 412 हैं वो समानने जाती के लिए 84 अनुसूचित जाती के लिए तो इस तरह आपकी टोटल सीटे कितने होगी 543 और ये अलग-अलग कलर में दिखाया गया है कि कहां पर अनुसूचित जाती की सीटा रक्षित है कहां पर अनुसूचित जाती की और कहां समानने जाती ठीक है ये आपको इस मैप में बताया गया है कि कहां पर कितनी सीटें लोग सबा की है देखिए और नाचल परदेश में 25 और सोरी दो आंधर परदेश में 25 सीटें लोग सबा की है आसाम में 14, बिहार में 40, 36 गड़ में 11, गोवा में 2, गुजरात में 26, हमारे हर्याना में 10 सीटें देखिए हिमाचल में 4, जमु कश्मीर में 6, छारखंड में 14, करनाटक में 28, केरल में 20, मद्डे परदेश में 29, माहारास्टर में 48, मणईपूर में 2, मिघाले में 2, मिजुरं में 1, नागलेंड में 1, उरिसा में 21, पंजाब में 13, राजसान में 25, शिकी में 1, तमिल में 49, तेलंगाना में 17, त्रिपुरा में 2, पूरे भारत में सबसे यादा जो लोकसभा की सीटे हैं वो है, उत्तर परदेश में वो है कुल 80 सीटे, उसके पाद उत्तरा खंड में 5, पस्सिम बंगाल में 42, तो इस तरहां से सीटों का बठवारा किया गया है, भारत, चलिए, इस से आगे चलते हैं हम लोग, अब हम जान लेते हैं कि अगर हमें वोट डालना है तो उसके लिए हमारे पस क्या होना चाहिए, वोटर कार्ड, तो देखे, निर्वाचन शेतर में ऐसे लोग जो अपने प्रतिनीजियों को वोट देते हैं, या खुद जुनाव के ल नाम होना चाहिए, और जितने भी बच्चे 18 साल से उपर हैं, चाहिए वो इस्तरी है, पुरुष है, सब का नाम मत आता सुची में होता है अब हम जान लेते हैं, कि जो MLA के लिए candidate खड़े होते हैं, मानली जी, election है, कोई व्यक्ती MLA के candidate में, as a candidate खड़ा होता है, election में, तो उसके लिए क्या योगता है, एक MLA बनने के लिए, सबसे पहली, वो भारत का नागरी को, दूसरी, पत्चिस वर्ष से अधिक आयू नहीं 25 वर्ष से का मायू नहीं होनी चाहिए, अगली, जन प्रतिनी जित्व अधिनियम 1951 के अंसार, किसी व्यक्ती को उस राजे के, किसी विधान सबा, निर्वाचन शेत्र का, निर्वाचक होना चाहिए, मतलब, वहाँ पर उसका वोट बना होना चाहिए, एक व्यक्ती को भार के संके मंत्री के इलावा, भारत सरकार या किसी राज्ये की अधिन, लाव का कोई करहले नहीं रखना थी, ये नहों कि वो किसी आईयस केडर के पोस्ट पे भी काम कर रहा हो, और इलेक्शन में भी तो ऐसा नहीं होना चाहिए, आगे देखी, एक व्यक्ती को स्वस्त के अंसार कोई व्यक्ती विधायक नहीं रह सकता, यदि उस व्यक्ती को अधालत द्वारा दोशी ठहराया गया है, या किसी मामले में दोशी पाया गया है, तो ये सारी जो कंडिशन्स हैं, कि भारत का नागरी को 35 वर्श की आई हो, मत दाता सुची में उसका नाम हो, किसी लाव के पद पर ना हो, स्वस्त दिमाग हो उसका, और कोई अपरादिक मामला उसके उपर ना हो, अब हम जान लेते हैं कि MP के लिए, जो लोग सबा इलेक्शन के लिए खड़े होते हैं लोग, उनके लिए क्या योगिता है, देखें सेम ही है लगवग, कि भारत का नागरी को 25 वर्ष की आईउ हो, किसी संसद्य शेतर में मत दाता होना चाहिए, मानेता प्राप्त राइनितिक दल द्वारा, उसे अपना केंडिडेट नोमिनेट किया जाना चाहिए, और उसे 25,000 रुपे सुरक्षा जमा करानी होती है, मतलब एज़े स्क्योटी अमाउंट जमा होता है, और उसका नाम दस व्यक्तियों द्वारा प्रस्तावित किया जाना चाहिए, अब ही तो हमने देखा कि उनको क्या क्या eligibility criteria है, अब हम देखते हैं, disqualifying criteria क्या है, क्योंने क्यों disqualify किया जा सकता है, देखिए सबसे पहली, कोई व्यक्ति election में खड़ा हो जासता है, ल साम कर रहा हो, तो वो disqualify हो जाएगा, अगर उसका दिमागी तोर पर स्थिर ना हो व्यक्ति, तो भी disqualify होगा, दिवालिया हो, मतलब उसने लोगों का करजा देना हो, लेकिन वो दे ना रहो, दिवालिया हो, तो वो व्यक्ति भी अयोग्य है, भारत का नागरिक ना हो, तो वो भी election में नहीं खड़ा हो सकता, भारतिये संसर द्वारा बनाए गए, किसी कानून द्वारा इसे अयोग्य घोशित किया गया हो, दल बदल के धार उसे आयोग्य किया गया हो, विभिन्स मुहों के बीच में दुश्वनी को बढ़ावा देने के लिए उसे दोशी करार दिया गया हो, रिश्वत के अपराद के लिए दोशी ठहराया गया हो, जिहाद, अस-प्रिशता, दहेज, यसती प्रता जैसे, समाजिक अपरादों के प्रचार और अभ्यास के लिए दंडित किया गया हो तो और व्रस्टाचार के लिए दोश्यू तो जो ऐसा विक्ति है वो इलेक्शन में खड़ा नहीं हो सकता वो एक डिस्क्वालिफाइंग कैंडिडिट है चलिए अब हम देख लेते हैं कि नमंकन करना क्या होता है देखे जब चुनाव होते हैं तो क्या होता है चुनाव आयोग एक तिथी की घोशना करता है कि इस राज्ये में इस तिथी को चुनाव करवाए जाएंगी तो उसके बात क्या होता है जो केंडिडिडिट इलेक्शन म खड़े होना चाहते हैं वो अपना नॉमिनेशन फाइल करते हैं तो देखी भारत का हर पात्र व्यक्ति को चुनाव में खड़े होने की अनुवती देता है जब तक उसके पास चिकट हो चुनाव के लिए एक राजनितिक दल होता है जो उसे अपना एस एक एंडिडेट खड़ा करता है और नमांकन पत्र भी उसके नाम से दाखिल करता है वो व्यक्ति उस पार्टी के नाम से और चुनाव के समय उसको उस पार्टी का जो चिन है वो परतीक के रूप में उसका प्रतिनितितु करता है तो सबसे पहली बात जो आई वो है कि प्रक्रिया पूरी हो जाती है तो फिर क्या आती है चुनाव परचार करने की तो चुनाव लड़ने वाले व्यक्ति को दो सप्ताहा का समय दिया जाता है चुनाव अभियान चलाने के लिए वो उस दो सप्ताहा के समय में अपनी जो पार्टी की नीतिया है या जीतने के बाद वो क्या कारे करेगा वो लेकर लोगों के साथ सभाएं करता है या उनके घरों में जाकर अपना परचार करता है रेडि न प्रचार करते हैं, देखिए छुनाव की तिथी घोशित हो गई, नामांकन भरा गया, छुनाव प्रचार हो गया, तो अब यह देखिए जब हम वोट डालने जाते हैं, हम लोग मत दाता जो हैं, जब वोट डालने जाते हैं, अपनी पसंद का नेता चुनने, तो हम किन जो पहले प्रियोग होते थी वह थे बैलेट पेपर इसमें देखिए आपको व्यक्ति का नाम उसकी पार्टी और उसका चुनाव चिन लिखा हुआ दिया जाता है यह डमी है तो इसलिए आपको इसमें कुछ भी असान नहीं दिखिए तो जो बैलेट पेपर होता है ऐसे आप को यह देखिए यह अंगुठे का निशान दिखाई दे रहे हैं ठपई का निशान दिखाई दे रहे हैं तो व्यक्ति को एक ऐसी मोहर उसके आगे अंकित करनी होती कि मैं इस पार्टी को वोट देना जाता हूं तो इस तरहां का जो प्रियोग होता था वो बैलेट पेपर लेकिन वर्तमान में समय बदल गया है बैलेट पेपर का स्थान आप किसने ले लिया है इलक्ट्रोनिक वोटिंग मशीन में अब जब हम वोट डालने जाते हैं तो हमें एक पूरा वोट डालने का भी प्रोसीजर है आप अपना कोई आईडी प्रूफ लेकर जाते हैं वोट नमबर वाली आप उसे लेकर पॉलिंग बूत में जाते हैं जब आप बूत में जाते हैं तो वहां जिन करमचारियों की डूटी लगी होती है वो लिस्ट में आपका नाम वेरिफाई करते हैं और आपके आईडी प्रूफ को चेक करते हैं कि यह वही व्यक्ति है अगर व्य व्यक्ति ने वोट डाल गये हैं और फिर आपको अंदर वोटिंग मशीन पर बटन प्रेस करने के लिए जाना होता है वोटिंग मशीन में क्या होता है देखिए पार्टी का नाम और उसको सिंबल और उसके आगे बटन बने होते हैं आप जिस भी कैंडिडेट को अपना वो जिस दिन वोटिंग खतम हो गई उसके बाद अगला प्रोसीजर क्या चुरू होता है काउंटिंग का तो देखिए वोट देने के बाद उन्हें गिना जाता है और जिस कैंडिडेट को अधिकांच वोट मिले होते हैं उस उमीदवार को विजेता गोशित किया जाता है यह स सारा चुनाव का प्रोसेस था जो आपको बताया गया उमीद करती हूं आपको अच्छा लगा होगा वीडियो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा धन्यवाद